तो कक्षा दसवीं के प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं कक्षा दसवीं का विषय गणित का endline test 2023। हाँ दोस्तों, कक्षा दसवीं का गणित का endline test 2023, पूर्णांक 75 अंक, समय तीन घंटे। तो कक्षा दसवीं के प्रिय विद्यार्थियों, वीडियो को देखिए बिल्कुल लास्ट तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए आपका ये जो कक्षा दसवीं का गणित का endline test पेपर है 2023 का, इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। हाँ दोस्तों, इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा आपसे बस एक ही छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने अभी तक इस YouTube channel mister science lover को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल, काला, पीला, हरा जैसा भी आपको सब्सक्राइब का बटन दिखे उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही दबा लेना है बेल आइकन घंटी को। चलिए तो अब बिना कुछ देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों के लिए बताते हैं आपका कक्षा दसवीं का विषय गणित का endline test हल सहित। चलिए देखते हैं सबसे पहले कि प्रश्न क्रमांक एक में आपसे क्या पूछा गया है। तो लीजिएगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर आ जाता है आपका सबसे पहले प्रश्न क्रमांक एक, और यहाँ पर देखिए प्रश्न क्रमांक एक में लिखा है सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है किसी पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक का रूप होगा। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका पहले का डी नंबर का, जहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखा है क्यू प्लस वन, इसका राइट आंसर आ जाएगा। इसके बाद दूसरे नंबर में लिखा हुआ है बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्यांक होंगे, तो इसका राइट आंसर आपका ए नंबर का आ जाएगा, जहाँ पर प्लस, प्लस माइनस कर तीन लिखा हुआ है। इसके बाद दूसरे तीसरे नंबर में लिखा है जब ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू हो तो समीकरण निकाय A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो तथा A A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका तीसरे का राइट आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर का आ जाएगा, जहां पर लिखा है कि अनंत अनेक हल होंगे। इसके बाद आता है आपका अगला यानी कि चौथे नंबर का, जहां पर लिखा है यदि एक बटे दो वर्ग समीकरण X square plus K X minus पाँच बटे चार बराबर जीरो का मूल्य है तो के का मान है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, चौथे का राइट आंसर आ जाएगा आपका ए नंबर का, जहां पर लिखा दो। इसके बाद यहाँ पर पांचवें नंबर में लिखा हुआ है ए पी माइनस तीन माइनस एक बटे दो दो का ग्यारहवां पद है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा पांचवें का आ जाएगा आपका क्या, बी नंबर का राइट आंसर आ जाएगा, जो कि यहाँ पर देख सकते हो लिखा है बारिश। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए छठवें नंबर में लिखा हुआ है दो गोलों के आयतनों का अनुपात चौंसठ अनुपात सत्ताईस है तो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर का आ जाएगा, क्या आ जाएगा, डी नंबर का इसका राइट आंसर आ जाएगा, जहाँ पर लिखा सोलह अनुपात नौ इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इसी के साथ आपका प्रश्न क्रमांक एक पूरा हो जाता है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक दो। चलिए यहाँ पर देखिए प्रश्न क्रमांक दो में लिखा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें आपका पहला रिक्त स्थान लिखा हुआ है कोई संख्या p बटे क्यू, जहाँ p एवं q परस्पर अभाज्य पूर्णांक है तथा q बराबर जीरो खाली स्थान कहलाती है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, परिमेय। इसका राइट आंसर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, परिमेय। इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, परिमेय। इसके बाद दूसरे में लिखा है दो बहुपदों का योग खाली स्थान होता है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, एक बहुपद। क्या हो जाएगा, एक बहुपद, इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद तीसरे में लिखा है एक द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो में कोई वास्तविक मूल नहीं होते हैं, होते यदि, तो देखिए इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, तीसरे का राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, b square four A c, ये आपका राइट आंसर आ जाएगा। इसके बाद चौथे नंबर में लिखा हुआ है क्या, चौथे नंबर में लिखा है सभी खाली स्थान त्रिभुज समरूप होते हैं, तो इसका राइट आंसर आपको लिख लेना है समबाहु। क्या लिख लेना है, समबाहु, इसका राइट आंसर लिख लेना है। इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का, जहाँ पर लिखा हुआ है एक वृत्त की खाली स्थान समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका दो। कितनी हो सकती हैं, दो। इसके बाद यहाँ पर देखिए छठवें में लिखा लिखा हुआ है कोण थीटा वाले त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल का सूत्र खाली स्थान है, तो इसमें आपको लिख लेना है क्या, इसमें आपको लिख लेना है क्षेत्रफल बराबर। देखिए क्षेत्र को हम अभी यहाँ पर के से दर्शा देते हैं, ठीक है, कि यहाँ पर आपको क्षेत्रफल लिख लेना है और हम लिखेंगे क्षेत्रफल थीटा बराबर बटे तीन सौ साठ डिग्री और यहाँ पर पाई आर स्क्वायर, ये आपको लिख देना है। यहाँ पर के की जगह आपको क्षेत्रफल लिख देना है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक दो पूरा होता है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तीन, जो कि यहाँ पर देख सकते हो। प्रश्न क्रमांक तीन में आपको सही जोड़ियों का मिलान करना है। यहाँ पर आपकी पहली जोड़ी लिखी हुई है sine square theta plus cos square theta, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका क्या, पहले का डी नंबर में हो जाएगा जहाँ पर लिखा एक। दूसरे में लिखा है साइन साइन थीटा डिग्री, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका ए नंबर में जहाँ पर जीरो लिखा हुआ है, सॉरी साइन जीरो डिग्री लिखा हुआ है। इसके बाद तीसरे में लिखा है टेन साठ डिग्री, तो इसका हो जाएगा आपका एफ नंबर में जहाँ पर कैरी तीन लिखा हुआ है। इसके बाद चौथे में लिखा हुआ है सेक थीटा, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका कहाँ पर, चौथे का आपका हो जाएगा बी नंबर में एक बटे कॉस थीटा। इसके बाद पाँचवें में लिखा है कोस पैंतालीस डिग्री, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका कहाँ पर, पाँचवें का हो जाएगा आपका सी नंबर में, जहाँ पर लिखा है एक बटे कैड़ी दो। इसके बाद छठवें में लिखा है एक बटे एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका कहाँ पर, छठवें में, छठवें का आपका हो जाएगा आपका ई नंबर का सेक स्क्वायर थीटा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक तीन पूरा हो जाएगा। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक चार। चलिए देखते हैं क्या पूछा गया है। सो गाइस यहाँ पर देख सकते हो प्रश्न क्रमांक चार में लिखा है एक शब्द एक वाक्य में उत्तर लिखिए। इसमें आपका पहला प्रश्न लिखा हुआ है चार एवं पाँच का महत्तम समावर्तक एस सी एफ क्या होगा, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, इसका चौथे का राइट आंसर आ जाएगा एक। क्या आ जाएगा, पहले का एक। दूसरे में लिखा है त्रिघात बहुपद की के अधिकतम कितने शून्यांक हो सकते हैं, तो इसमें आपको लिख लेना है तीन। कितने हो सकते हैं, तीन। तीसरे में लिखा है वह समीकरण निकाय क्या कहलाता है जिसका कोई हल होता है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, तीसरे का आ जाएगा संगत। क्या आ जाएगा, संगत आपका राइट आंसर हो जाएगा। चौथे में लिखा हुआ है एक्स वन वाई वन एवं एक्स टू वाई टू के मध्य की दूरी क्या है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, इसका आपका आ जाएगा भारी लंबी कैड़ी, और यहाँ पर आपको लिखना है X two minus X one और यहाँ पर स्क्वायर प्लस कोष्टक में आपको Y two minus Y one और यहाँ पर स्क्वायर, इस प्रकार से आपको लिख देना है। इसके बाद पाँचवें नंबर में लिखा हुआ है किसी अर्धवृत्त को उसके व्यास के परितः घुमाने पर बने ठोस को क्या कहते हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, गोला। इसका राइट आंसर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, गोला। इसके बाद छठे नंबर में लिखा हुआ एक दो तीन चार पाँच का समांतर माध्य क्या होगा, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका तीन। क्या हो जाएगा, तीन। इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक चार पूरा हो जाता है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक पाँच आता है जहाँ पर आपको सत्य सत्य बताना है। तो यहाँ पर देखिए आपका जो पहले नंबर का प्रश्न लिखा हुआ पाँच और सात का समांतर मध्य छः होता है, पहला आपका सत्य हो जाएगा। दूसरा है आपका, तो यहाँ पर देखिए दूसरे में लिखा है समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा है, तो ये भी आपका सत्य हो जाएगा। तीसरा है आपका सत्य हो जाएगा, चौथा आपका सत्य हो जाएगा, पांचवा है जो आपका ये असत्य हो जाएगा, जो छठवां है ये आपका असत्य हो जाएगा। इस प्रकार से आपको सत्य सत्य लिख लेना है। सो गाइस यदि आप लोगों के लिए वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और गाइस वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें और चैनल को कर लें सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के लिए आपका जो कक्षा 10वीं का एंड लाइन टेस्ट है यहाँ पर आपका लगभग लगभग सभी पेपर अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप लोग चैनल पर विजिट करके देख सकते हो। और गाइस यहाँ पर देखिए अभी कुछ पेपर आना बाकी है, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और साथ ही बेल आइकन घंटी को दबा लेना है। उससे जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपका नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।